ऋषि वशिष्ठ मुमुक्षु व्यवहार प्रकरण में अपने जन्म का वर्णन करते हैं, ज्ञान प्राप्ति का विस्तार बताते हैं, श्री राम के वैराग्य की प्रशंसा करते हैं। वे कहते हैं, श्री राम जो सर्वत्र नित्य समता रूप से स्थित सच्चिदानंदमय ब्रह्म तत्व है, उससे संबंध रखने वाली सत्ता को नियति कहते हैं। वही नियंता की नियंत्रण शक्ति है तथा नियंत्रण में रहने वाले पदार्थों में जो नियंत्रित होने की योग्यता है, वह भी सत्ता वही है। अब मैं उस सार गर्भित संहिता का वर्णन करूंगा जो इहलोक तथा परलोक की सिद्धि के लिए परम पुरुषार्थ रूप फल प्रदान करने वाली और मोक्ष के उपायभूत साधनों से संपन्न है। उसे तुम ध्यान से सुनो। प्राचीन काल की बात है, सृष्टि के आदि में परमेष्ठी ब्रह्मा ने इस मोक्ष कथा का वर्णन किया था। यह संपूर्ण दुखों का नाश करने वाली है और बुद्धि को परम शांति प्रदान करने वाली है। सारे विवेकशील पुरुषों के साथ इस मोक्ष कथा को सुनकर तुम उस दुख रहित सच्चिदानंदमय परम पद को पालोगे, जहां पहुंच जाने पर पुनः विनाश का भय नहीं रहता। तब श्री राम ने पूछा, ब्रह्मन, पूर्व काल में ब्रह्मा जी ने किस लिए इस कथा का वर्णन किया था और आपको इसकी प्राप्ति कैसे हुई? हे प्रभु, यह वृत्तांत मुझे बताइए। तब ऋषि वशिष्ठ ने कहा, श्री राम, परब्रह्म परमात्मा सर्वव्यापक, सबका आश्रय स्थान, नित्य चेतन, अविनाशी, समस्त प्राणियों में प्रकाश रूप से वर्तमान और अनंत विलासों का एकमात्र अधिष्ठान है। प्रकृति की साम्य अवस्था तथा विषम अवस्था में भी वह निर्विकार रूप से स्थित रहता है। उसी परमात्मा से विष्णु प्रकट हुए।
ठीक उसी तरह जैसे प्रवहणशील जल से परिपूर्ण सागर से तरंग उत्पन्न होती है, उन विष्णु के हृदय कमल से ब्रह्मा प्रकट हुए, जो वेद तथा वेदार्थ के तत्वज्ञ हैं। उन्होंने देवताओं और मुनियों के समुदायों से संयुक्त होकर अनेक प्रकार के विकल्पों की सृष्टि करने वाले मन की भांति विभिन्न प्रकार की सृष्टि की रचना की। जम्बू द्वीप के इस भाग में जो भारतवर्ष नाम से प्रसिद्ध है, ब्रह्मा जी द्वारा रचित सारा प्राणी समुदाय आधि व्याधि से संयुक्त, लाभ हानि से पीड़ित और जन्म मरणशील था। प्राणियों की इस सृष्टि से सारे जन समुदाय को नाना प्रकार के व्यसनजन्य कष्टों से पीड़ित देखकर सर्वलोक सृष्टा भगवान ब्रह्मा का हृदय उसी प्रकार दया से भीग गया, जैसे पुत्र को दुखी देखकर पिता को दया आ जाती है। फिर तो वे उनके कल्याण के लिए क्षण भर एकाग्र चित्त हो यूँ विचार करने लगे कि इन हताश तथा अल्पायु जीवों के दुख का अंत किस प्रकार होगा। ऐसा विचार करके सामर्थ्यशाली स्वयं भगवान ब्रह्मा ने उनके कष्ट अपहरण के लिए तप, धर्म, दान, सत्य और तीर्थ सेवन आदि साधनों का निर्माण किया। इन्हें उत्पन्न करके सृष्टिकर्ता ब्रह्मा ने पुनः स्वयं विचार किया कि इन साधनों से लोगों के सांसारिक दुख का समूल विनाश नहीं हो सकता, बल्कि परम निर्वाण रूप मोक्ष ही परम सुख है, जिसकी प्राप्ति हो जाने पर जीव जन्म मृत्यु के चक्र से छूट जाता है। उस मोक्ष की प्राप्ति ज्ञान से ही होती है। इसलिए जीव के लिए संसार सागर से पार होने का एकमात्र उपाय ज्ञान ही है। तप, दान और तीर्थ सेवन आदि भवतरण के लिए सीधे उपाय नहीं कहे गए हैं। अतः मैं इस हताश जन समुदाय के दुख की निवृत्ति के लिए संसार से उद्धार पाने का एक नया उपाय शीघ्र ही प्रकट करूँगा।
ऐसा विचार करके कमल पर विराजमान भगवान ब्रह्मा ने अपने मानसिक संकल्प द्वारा तुम्हारे सामने बैठे हुए मुझको उत्पन्न किया। निष्पाप राम, जैसे एक तरंग से शीघ्र ही दूसरी तरंग प्रकट हो जाती है, उसी प्रकार मैं भी अनिर्वचनीय माया से उत्पन्न हुआ और फिर तुरंत ही अपने उस पितृदेव के समीप जा पहुँचा, जिसके हाथ में कमंडलू और रुद्राक्ष की माला शोभा पा रही थी। मैंने नम्रता पूर्वक उनको प्रणाम किया। उस समय मैं भी कमंडलू और रुद्राक्ष की माला से संयुक्त था। तब बेटा यहाँ आओ, मुझसे ऐसा कहकर उन्होंने अपने आसन भूत कमल के ऊपरी पत्ते पर श्वेत बादल पर बैठे हुए चंद्रमा की भांति मुझे अपने हाथ से पकड़कर बैठा लिया। फिर मृगचर्म ही जिसका परिधान था, ऐसे मुझसे मृगचर्मधारी मेरे पिता ब्रह्मा ने कहा, बेटा, जैसे चंद्रमा में कलंक प्रविष्ट होता है, उसी प्रकार वानर के समान चंचल अज्ञान थोड़ी देर के लिए तुम्हारे चित्त में प्रवेश करे। ऐसा पिता द्वारा अभिशप्त हुआ मैं उनके संकल्प के अनंतर अपने संपूर्ण शुद्ध स्वरूप को भूल गया। फिर तो मेरी बुद्धि तत्व ज्ञान से रहित हो गई और मैं दुख शोक से संतप्त होकर दीनता को प्राप्त हो गया। उस समय मैं, हाय, बड़े कष्ट की बात हुई, यह संसार नामक दोष मुझे कहाँ से प्राप्त हो गया, ऐसा हृदय में विचार करके चुपचाप बैठा रहता था। मेरी यह दशा देखकर मेरे पिताजी ने मुझसे कहा, बेटा, तुम क्यों दुखी हो रहे हो? अपने इस दुख के नाश का उपाय मुझसे पूछो, उसे जानकर तुम नित्य परमात्मा को प्राप्त हो जाओगे। तब मैंने उनसे पूछा, हे नाथ, यह महान दुखमय संसार मुझ प्राणी को कहाँ से प्राप्त हो गया और इसका विनाश कैसे होगा? मेरे ऐसा प्रश्न करने पर उन्होंने मुझे प्रचुर ज्ञान का उपदेश दिया, जिस परम पावन ज्ञान को प्राप्त करके मैं पिताजी के अभिप्राय के अनुरूप अधिक ज्ञान संपन्न हो गया। इस प्रकार जब मुझे ज्ञातव्य तत्व की प्राप्ति हो गई और मैं अपनी प्रकृति में स्थित हो गया, तब जगत सृष्टा तथा सबकी उत्पत्ति के कारण स्वरूप और उपदेष्टा ब्रह्मा जी ने मुझसे कहा, हे पुत्र, मैंने प्रथमतः तुम्हें शाप द्वारा ज्ञानहीन करके पुनः समस्त अधिकारी जनों की ज्ञान सिद्धि के लिए इस सारभूत ज्ञान का पिपासु बनाया है। अब तुम्हारा शाप शांत हो गया है और तुम्हें परम उत्कृष्ट ज्ञान की प्राप्ति हो गई है, जिससे तुम मेरे ही समान अद्वितीय आत्मस्वरूप हो गए हो। हे साधो, अब तुम प्राणियों पर अनुग्रह करने के लिए भूलोक में जम्बू द्वीप के मध्य भाग में स्थित भारतवर्ष में जाओ। परोपकार निष्ठ पुत्र, तुम तो बड़े बुद्धिमान हो। अतः वहां जो लोग कर्मकांड परायण हों, उन्हें कर्मकांड के क्रम से शिक्षा देना, और जो लोग विवेकशील, विरक्त चित्त तथा महाबुद्धिमान हों, उन्हें परम आनंददायक ज्ञान का उपदेश करना। श्री राम, मैं इस प्रकार अपने पिता श्री ब्रह्मा जी द्वारा नियुक्त होकर इस लोक में निवास कर रहा हूं और जब तक यह सृष्टि परंपरा रहेगी तब तक यहां रहूंगा। जिस प्रकार भगवान ब्रह्मा ने मुझे यहां आने का आदेश दिया, उसी प्रकार उन्होंने सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार तथा नारद आदि अन्यान्य बहुत से महर्षियों को भी यह कहकर प्रेरित किया कि तुम लोग भारतवर्ष में जाकर पवित्र कर्मकांड तथा ज्ञान कांड के उपदेश द्वारा वहां के निवासियों का, जो अंतःकरण के अज्ञान रूपी रोग के वशीभूत होकर महान कष्ट भोग रहे हैं, उनका उद्धार करो।